सर मैं
Yes please
नमस्ते सर नमस्ते ma'am.
please take your seat
Thank you sir.
Renu Renu Hindi में बात करें?
Ji sir. Yes sir Hindi.
Hindi. तो रेनू बिना अपने नाम को दोहराए, अपनी जाति या अपने समुदाय का कोई उल्लेख किए बिना अपना परिचय दीजिए।
जी। सर मैंने स्कूलिंग अपनी केंद्रीय विद्यालय अलीगंज लखनऊ से कंप्लीट किया है और BTech mechanical engineering from Babu Banarsi Das National Institute of Mechanical Engineering complete किया है 2013 में। और रिसेंटली मैंने दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से मास्टर इन ज्योग्राफी कंप्लीट किया है और जेआरएफ क्वालिफाई हूँ और पीएचडी के लिए एनरोलमेंट के लिए फर्दर कोशिश कर रही हूँ।
आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग करके आई हैं और मास्टर्स आपने ज्योग्राफी में किया है।
जी।
जनरली मतलब मुझे खुशी हुई कुछ लोगों ने ऐसा किया, बट सामान्यतः ये एक ट्रेंड नहीं है। ये आपने इसलिए किया क्योंकि आपको अपने करियर को लेकर भयानक कन्फ्यूज़न है, या इसलिए किया कि आपको करियर को लेकर बहुत ज़्यादा क्लैरिटी है?
सर मैं इसे क्लैरिटी ही कहूँगी क्योंकि मैं
नहीं, अगर क्लैरिटी, मैं मानता क्लैरिटी, अगर आप इस समय ये interview देने न आई होती, अगर आपका एकेडमिक आपको ये टर्न अपने व्यक्तित्व का पहचाना होता आपने और आप उस दिशा में जा रही होती तो खुशी होती, लेकिन आप इस परीक्षा को भी दे रही हैं जो बताता है कि ये क्लैरिटी नहीं है,
जी। सर बीटेक मैकेनिकल इंजीनियरिंग करना एक जॉब सिक्योरिटी के लिए था बट उसके बाद जब मैंने यूपीएससी की तैयारी की तो मुझे लगा कि मैं एक अपने पर्सनल लाइफ में भी एक बेस्ट कर सकती हूँ। ओवरऑल मैं जो लोगों के लिए जो ग्राउंड लेवल पे हूँ वो काम कर सकती हूँ डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर में।
इसलिए आप सिविल की तरफ गई।
जी सर।
फिर आप मास्टर्स जियोग्राफी की तरफ क्यों गई?
सर क्योंकि
आपने जेआरएफ क्यों दिया? आप पीएचडी क्यों करने जा रही है?
सर क्योंकि ऑप्शनल मेरा ज्योग्राफी था तो मैं तीन साल लगभग प्रिपरेशन में दे चुकी थी। मुझे लगा कि मुझे अब एकेडमिक्स में थोड़ी कोशिश करनी चाहिए और मैंने फिर एंट्रेंस दिया तो मेरा एडमिशन हो गया दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में तो मैंने उसको फर्दर प्रोसीड किया।
मुझे ये बताइए कि आपने तो थोड़ा बहुत इंजीनियरिंग की है तो वहाँ पर भी आपको सर्वेइंग करनी पड़ी होगी, आपने मास्टर्स किया है उस दौरान भी आपको सर्वेइंग करनी पड़ी होगी।
जी सर बिल्कुल।
क्या डिफरेंस होता है जब हम कार्टोग्राफी के लिए चेनिंग रेंजिंग या सर्वेइंग करते हैं ज्योग्राफी में, और जब हम इंजीनियरिंग के लिए सर्वेइंग करते हैं?
सर बेसिकली जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग और ज्योग्राफी में डिफरेंस था ये कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग मशीनिंग पे हमें ज़्यादा ध्यान देना था, जहाँ हमारा physical as well as mental दोनों ही काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक पर्सपेक्टिव निकाल के लाना था। वहीं यहाँ कार्टोग्राफी में हम कंप्यूटर डिज़ाइनिंग और कंप्यूटर रिलेटेड डेटा कलेक्शन और जो डेजर्टेशन में बात करें तो लोगों से रिसर्च के थ्रू हम काफ़ी इंटरेक्ट करते हैं, तो ये दो डिफरेंट था। वहाँ मशीन में था और यहाँ पे हमारा लोगों के बीच में इंटरेक्शन था।
आपने विषय रखे हैं भूगोल और डिफेंस, डिफेंस स्टडीज।
जी सर।
मुझे बताइए what is the concept of total war?
संपूर्ण युद्ध क्या है?
सर वॉर को दो चीज़ों में दो भागों में डिवाइड किया गया है। One is limited war, another is total war. Limited
किसने दिया है कॉन्सेप्ट?
सर क्लॉजविट ने कहा था ये। क्लॉजविट ने के according limited war and total war. Limited war तब होती है जब हम केवल सर्टेन रिसोर्सेज यूज़ करते हैं, जिसमें केवल आर्मी हो, नेवी हो और आ, हमारे रिसोर्सेज जो हों वो वो यूज़ होते थे। लेकिन टोटल वॉर में हम कहते हैं कि एक पिन जो रिसोर्स हो वो भी यूज़ कर दे, जिसमें हमारा साइकोलॉजिकल हो, ह्यूमन हो, मिनरल्स हो, ओवरऑल रिसोर्सेज जो हैं हम यूज़ करते हैं total war.
As a women जब आप युद्ध के बारे में पढ़ रही हो तो मुझे बताइए कि is it true, there are feminist writers who have written all around the world कि युद्ध हमेशा स्त्री विरोधी होता है, किसी भी पक्ष से युद्ध हो रहा हो उसकी कीमत अक्सर स्त्री की देह पर या स्त्रियों को चुकानी पड़ती है। Do you agree as women that no matter what, no matter what the purpose is, but war will always be anti women?
Sir, जहाँ तक मैंने अभी तक देखा है या एक्सपीरियंस किया है और पढ़ा है, इससे मुझे ये पता चलता है कि वुमेन ने भी काफ़ी पार्टिसिपेशन किया है वॉर में। वुमेन के लिए एंटी तो हम नहीं कहेंगे वॉर, क्योंकि
But there, there is no war recorded which has not resulted in rapes of women, of uh, exploitation of women, and use of women in uh, so many ways.
Sir ये कहा जाता है कि वुमेन वल्नरेबल होती हैं वॉर वॉर के टाइम पे, बट अदर साइड देखा जाए तो जो वुमेन है उनकी सर्विसेज जो मेडिकल हो, आइदर वो खाना बनाना हो या बैक साइड जो हम कहते हैं कि जो पीछे से सपोर्ट करती हैं वो बेसिकली वुमेन ही करती हैं और उनका फुल सपोर्ट होता है war.
Give me a few facts. Uh, uh, CM uh, Yogi Adityanath की कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है?
सर गोरखपुर।
विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी गोरखपुर है। गोरखपुर एक लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी है।
Sorry sir. ओके सर, अभी तक तो गोरखपुर पता है मुझे।
<laughs> कितनी विधान परिषद सीटें हैं उत्तर प्रदेश में?
Sir sorry, Vidhan Parishad is council.
हाँ, legislative council.
Council is 404।
Okay, और विधानसभा कितनी है?
सॉरी, लेजिस्लेटिव असेंबली इज 404 और council is not sure sir.
Not sure. मुझे बताइए कि राज्यसभा में कितने सदस्य उत्तर प्रदेश से आते हैं?
31 सर।
और उत्तर प्रदेश की विमेन हेल्पलाइन का नंबर क्या है?
1091।
और सीएम हेल्पलाइन का नंबर क्या है?
Not no sorry sir, नहीं पता,
चाइल्ड हेल्पलाइन का नंबर क्या है?
नहीं पता।
उत्तर प्रदेश में एंबुलेंस का नंबर क्या है?
112।
उत्तर प्रदेश में फायर का नंबर क्या है? Fire brigade.
101।
Thank you sir.
Hmm mechanical engineering किया है आपने?
जी सर.
ये M P F I engine क्या होता है भाई?
Sorry sir,
M P F I engine
M P F I engine.
ऐसा कुछ पढ़ा था?
यस सर, ये एक इंजेक्शन पेट्रोल या डीजल के इंजेक्शन का मेथड है। क्लियर नहीं अभी मुझे।
क्लियर नहीं।
हाँ
लैटिट्यूड को डिफाइन कीजिए।
सर, लैटिट्यूड सर ये एक इमेजिनरी और आर्टिफिशियल हम लाइन कह सकते हैं जो कि ग्लोब पे बना हुआ है और ये हमारा हॉरिजेंटल को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, रिसर्च स्कॉलर हैं, जे आर एफ हैं, थोड़ा और टेक्निकल वे में बताइए।
जी सर. Sir, it is a imaginary line which is drawn on the globe और अर्थ।
कुछ एंगल से इसका रिलेशन है कहीं पे, ये एंगुलर कुछ ऐसा रिलेशन है?
ओके
हाँ
सर, लैंग्वेज लैटिट्यूड जो हमारा इक्वेटर पे है वहाँ पे मैक्सिमम होता है, जब धीरे धीरे नीचे जाते हैं या पोल के साइड जाते हैं।
चलिए, अच्छा, प्राइमरी और सेकेंडरी वेव के बारे में बताइए।
Primary and secondary wave.
हम्म
तो प्राइमरी वेव सेकेंडरी वेव दोनों अर्थक्वेक के सेस्मिक वेव से हम कंसीडर करते हैं।
नेचर में कैसे डिफरेंट है बस ये बताइए।
सर प्राइमरी वेव में दो मेन वेव हैं, जिसमें एक हमारा रिले वेव है, दूसरा लव वेव है।
हम्म
सेकेंडरी में हमारा जो है पी
अनुप्रस्थ तरंगे और अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं, सुना आपने?
सर हिंदी नहीं पता।
ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल शायद कहते हैं वेव्स।
जी। ट्रांसफर सर हमारा जो है वो परपेंडिकुलर होता है, लॉन्गिट्यूडनल हमारा
पी और एस वेव किस टाइप की वेव्स हैं?
सर सॉरी अभी क्लियर।
आप तो पूरा एकदम फिजिक्स वगैरह पढ़ा होगा आपने, बैकग्राउंड है आपका।
जी सर, अभी रिवाइज नहीं किया है मैंने।
अच्छा, रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होती है और इसका प्रेसिपिटेशन से क्या रिलेशन है?
सर दो काइंड की ह्यूमिडिटी है, जिसमें रिलेटिव एज कंपेयर टू अगर हम एटमॉस्फेयर में देखें तो एक सेचुरेशन लेवल पे आ जाता है, तो वो नॉर्मल एटमॉस्फेयर और आ,
फिर आप इधर उधर घुमा रही हैं। अच्छा बताइए, no first use policy change कर देनी चाहिए कि नहीं? पहले हाँ नहीं में जवाब दीजिए, उसके बाद अपने पक्ष में तर्क दीजिए।
आ, हमें no first use policy change कर देनी चाहिए, क्योंकि सर हम देखें तो वर्ल्ड में दो ही कंट्रीज़ हैं जो नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी पे काम कर रही हैं, एक चाइना और एक इंडिया।
क्यों? हम्म
लेकिन जिस तरह से थ्रेट हमारे इंडियन कंट्रीज़ पे है, इंडिया कंट्री पे है, वो हमारे नेबरिंग कंट्री जस्ट पाकिस्तान और चाइना है, तो हमें उनको एक साइकोलॉजिकली वॉर के अगर देखा जाए उसको चेंज करने के लिए नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी जो है चेंज करनी चाहिए।
अच्छा, इस समय हमारे पड़ोसी देशों में सबसे अच्छे रिलेशन किसके साथ हैं और सबसे बुरे पाकिस्तान को छोड़कर? एक एक नाम बताइए बस।
सर सबसे अच्छे आ, हम कह सकते हैं नेपाल, बांग्लादेश।
फिर मैं कह रहा हूँ आप, आप भटक क्यों रही हैं?
आप कन्फाइंड रहिए मेरे क्वेश्चन पे।
ओके।
एक सबसे अच्छे पड़ोसी देश और सबसे बुरे रिलेशन जिसके साथ है पाकिस्तान को छोड़कर।
सर सबसे अच्छे हमारे नेपाल के साथ हैं और सबसे बुरे हमारे चाइना के साथ हैं।
हम्म। अच्छा। महिला होने के नाते आपकी क्या स्ट्रेंथ है और क्या वीकनेसेस हैं? दो दो जल्दी से बता दीजिए।
सर स्ट्रेंथ ये है कि मैं फ्लेक्सिबल हूँ किसी भी डिपार्टमेंट में किस
महिला होने के नाते कुछ पर्टिकुलर स्ट्रेंथ है?
जी सर बिल्कुल।
हाँ क्या है?
एक वो मैं मेंटली स्ट्रांग हूँ क्विक डिसीजन ले सकती हूँ फ्लेक्सिबल हूँ जहाँ पे मैं डिफरेंट डिपार्टमेंट में काम कर सकती हूँ।
हम्म। हम्म। कमियाँ बताइए। हम्म।
और वीकनेस मेरे ये हैं कि सर काम करते वक्त कभी कभी खाने पे ध्यान कम चला जाता है।
Thank you thank you madam.
Renu Uttar Pradesh की पांच हाईएस्ट पॉपुलेशन वाली डिस्ट्रिक्ट बताइए।
ji ma'am. वाराणसी प्रयागराज
ये हाईएस्ट पॉपुलेशन है वाराणसी की?
मैम data
हाँ क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बताइए।
डेटा क्लियर नहीं है मुझे।
ओके, आपको बॉलीवुड मूवीज देखना पसंद है?
जी मैम।
कौन कौन सी कौन सी रिसेंट मूवी अभी आपने देखी है?
अभी रिसेंटली मैंने ड्रीम गर्ल देखी है
और
और कब, कबीर सिंह देखी है।
ड्रीम गर्ल से आपको ऐसा क्या इम्पोर्टेंट लगता है देखना कि क्या मैसेज मिलता है, क्या कैसी है movie?
Ma'am dream girl basically एक सोशल मीडिया के कॉन्सेप्ट पे बेसिस है जहाँ पे लोग अगर प्रैक्टिकल लाइफ में देखें तो वो लोन लोनली रह जाते हैं, अकेले रह जाते हैं और सोशल मीडिया पे वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड्स हैं उनके, वहाँ पे वो काफ़ी एक्टिव रहते हैं, लेकिन रियल लाइफ में उनका लाइफ जो है काफ़ी लोनली और वो डिप्रेशन में रहते हैं।
ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 15 दिया हुआ है, बताइए क्या है वो?
जी मैम. Article 15 is no discrimination on the basis of race, sex, caste, place of birth and religion.
Okay, UN general assembly के बारे में सुना होगा, बहुत ही ब्रीफली बताइए उसके बारे में,
जी मैम. यूएन जनरल असेंबली अभी रिसेंटली आगे अभी होने वाला है, जो जिसमें यहाँ पे 197 कंट्रीज जो हैं अपना अपने आप को रिप्रेजेंट करते हैं।
क्या है, बेसिक से स्टार्ट करें।
ओवरऑल ये ह्यूमन राइट्स और डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड या डिफरेंट सेक्टर को यहाँ पे आके अपने कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं।
ओके, डिक्लेयर्ड फॉरेनर के बारे में जानती हैं?
डिक्लेयर्ड?
फॉरेनर्स कौन होते हैं?
No ma'am, sorry.
Greta Thunberg का नाम सुना है?
No ma'am.
Okay, recently WHO की सुसाइड रिपोर्ट आई थी, आपने पढ़ी उस बारे में?
No ma'am.
आप अ, अपना गैस बताइए कि इंडिया में सुसाइड बढ़ रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है
मैम एक तो मैं कह सकती हूँ डिप्रेशन रीज़न है, जहाँ पे
और डिप्रेशन होने का रीज़न क्या है?
डिफरेंट डिफरेंट है। अगर स्टूडेंट है वो तो एक अनएम्प्लॉयमेंट रीज़न हो सकता है, दूसरा फार्मर्स हैं जिनका लोन वेवियर का इश्यूज़ हैं, और वुमेन हैं उनके लिए भी डिप्रेशन का ही इशू है।
वुमेन डिप्रेशन में क्यों जा रही हैं?
एक तो वो जो है हम कह सकते हैं जो डिफरेंट सेक्टर्स में कुछ करना चाह रही हूँ या जो वो बेसिकली करना चाहती हैं अपनी लाइफ में वो नहीं कर रही हैं तो जिनकी वजह से एक आइसोलेटेड प्लेस हो जाता है, उसके लिए हम कह सकते हैं।
क्या हम कह सकते हैं कि साइमल्टेनियस इलेक्शन से अकाउंटेबिलिटी डिक्रीज होती है?
नो मैम ये कहना कहना गलत होगा।
ऐसा क्यों?
क्योंकि साइमल्टेनियस इलेक्शन हमारा एक वन नेशन और वन इलेक्शन की बात करता है, जिसमें जो भी हमारे एडवर्टाइजमेंट होंगे, जो भी हमारे नेता लोग या पॉलिटिशियन उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे, वो एक तरह से वो सब पूरे कंट्री ओवरऑल कंट्रीज़ तक एक टाइम पे जाएगा।
पर पाँच साल में एक बार इलेक्शन हो रहे हैं, बीच में आप गवर्नमेंट को अकाउंटेबल करके ना आप नो कॉन्फिडेंस मोशन ला सकते हैं, ना गवर्नमेंट गिर सकती है, तो एक तरीके से अकाउंटेबिलिटी तो डिक्रीज हुई।
बट मैम उससे और भी फ़ायदे हुए हैं, लेकिन अकाउंटेबिलिटी हम कह सकते हैं कि ये
चलिए लखनऊ का 1857 के रिवोल्ट में कुछ कंट्रीब्यूशन बताइए।
लखनऊ का 1857 में मैम बेगम हज़रत महल जी का काफ़ी बड़ा रोल था। उन्होंने लखनऊ से रिप्रेजेंट किया था 1857 में।
Okay, thank you.
आप एक एसडीएम बनना चाहती हैं, कल्पना कीजिए कि आप एसडीएम हैं और आपका जो सब डिवीज़न है वहाँ से बहुत सारे व्हाट्सएप मैसेजेस आने शुरू होते हैं which declare that aliens are sighted in your sub division. There are photographs and it's been circulated all around the uh, district and maybe all around the nation. As a administrator of that place, uh, what are going to be your priorities और आप किस क्रम में क्या uh, कार्रवाई करेंगे?
Sir since it is a sir context fake news से रिलेटेड है।
You, you are the administrator, you have to find out
Okay तो सर इसमें uh, दो शॉर्ट टर्म पे और लॉन्ग टर्म पे मैं uh, अपना को प्रेजेंट करना चाहूँगी। शॉर्ट टर्म पे ये है कि जो भी मैसेज आ रहे हैं या जो भी न्यूज़ हैं उनको हम डिजिटल ही वहीं पे डिजिटली ही वहीं पे हम रजिस्ट कर सकते हैं। उन्हीं के काउंटर में एक मैसेज हम भी स्प्रेड कर सकते हैं। और
by the SDM of the uh, subdivision that, that there is no uh, there is no such alien is found.
yes sir digital because sir purse sorry sir
No such alien is sighted. This is what the message will be.
no sir अगर पता करने के बाद काफ़ी रिसर्च करने के बाद अगर जो भी अगर होता है नो सच एलियन फाउंड तो हम उसको क्या करेंगे डिजिटली ही उसको काउंटर करना पड़ेगा क्योंकि पर्सनली हम किसी को जाके
Can you imagine that uh, there is a message going on that aliens are sighted? Now there is a subdivision office which is saying aliens are not sighted. ये जो मैसेज होगा इसका वास्तविक मीनिंग सरकार लोगों के लिए क्या होगा? The aliens are sighted. If you understand social media, you know it. You getting my point? अगर आप एसडीएम ये कहेगा नहीं हमारे यहाँ एलियन नहीं देखे गए, तो उसका आम जनता क्या मतलब लगाएगी कि एलियन देखे गए, वरना एसडीएम क्यों आके बोल रहा है?
नहीं सर वही वही चीज़ हमें डिजिटली उनको बताना होगा कि जो भी मैसेज हो आए हैं उन्हीं को हम काउंटर करने के लिए एक मैसेज स्प्रेड करना बहुत ज़रूरी है कि ऐसा कुछ नहीं है और अगर होगा भी तो उसके लिए फर्दर हम रिपोर्ट करते रहेंगे मीडिया में।
That is the only thing you will be doing
Short term पे सर वो उस टाइम पे यही रहेगा। लॉन्ग टर्म पे कुछ हम सोशल मीडिया को कर्टेल करने के लिए जैसे व्हाट्सएप के ही कुछ बेसिक फीचर्स हैं जिन्होंने कहा है कि पाँच से ज़्यादा मैसेज जो है किसी को स्प्रेड नहीं कर सकते। अगर स्प्रेड करते हैं हम तो उनका एडमिन नेम और कहाँ से स्प्रेड हो रहा है वो सारी चीज़ें पता चलेंगी। तो ये लॉन्ग टर्म है। दूसरा ये है कि हमें अवेयरनेस क्रिएट करनी पड़ेगी कि फेक न्यूज़ और जो भी रिपोर्ट्स हम दे रहे हैं वो गवर्नमेंट की ही अथॉरिटी के द्वारा दिए गए, वो रियल और ऑथेंटिक है।
ठीक है, आपसे बात करके अच्छा लगा।